नमस्कार हरी प्रेमियों कैसे हैं आप उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे आईए आज का परसंग सुरू करते हैं ब्रस्पति वर्थ कथा या वीरवार वर्थ कथा हरी प्रेमियों वीडियो को अन तक जरूर देखना अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आईकोन जरूर दबाए ताकि आप तक हमारे सारे नोटिफिकेशन पहुचते रहे हरी प्रेमियों आईए जानते हैं सालों पहले गाओ में ऐसा गरीब धार्मिक ब्राहमन रहता था जिसकी कोई संतान नहीं थी वेह रोज नहा धोकर मन से देवताव की पूजा करते हुए संतान की मांग करता था लेकिन ब्राहमन की पत्नी खूबाल सी थी वेह नहीं सनान करती थी नहीं पूजा पाठ करती थी पत्नी की सादत से ब्राहमन बहुत दुखी रहता था ब्राहमन के धार्मी गुणों से उसके घर में जल्दी संतान के रूप में एक पुत्री ने जनम लिया उसकी फुत्री भी ब्राहमन की ही तरह धार्मिक थी जैसे जैसे वो बड़ी हो रही थी पूजापाठ में उसका मन भी उतना ही लगने लगा वे हर रोज सुबह उठती सनान करती मगवान विश्णु का ध्यान वे जब करती थी इसी तरह वो ब्रहस्पतिवार का उक्वास भी करने लगी इसे ब्राहमन के घर की गरीबी भी दूर होती थी एक दिन मुझा पाठ करने के बाद मैं पढ़ने के लिए सकूल जाती थी सकूल जाते समय वे अपनी हाथों की मुठियों में जों भरकर सकूल के रास्ते में गिराती थी जब वे सकूल से वापस घर के लिए आती तो गिराए गए जों के दाने सोने में बदल जाते थे जिनें उठा कर घर ले आती थी एक दिन ब्राहमन की बेटी सोने के जों सूप में बांद साफ कर रही थी तब ही वहाँ आकर उसकी माने कहा बेटी सोने के जोग को साफ करने के लिए सोने का सूप होना चाहिए ब्रामन की बेटी को मा की बात एकदम सही लगी उसके अगले ब्रस्पतिवार को वफवास रखने के बाद उस लड़की ने ब्रस्पतिदेव से सोने का सूप मांगा ब्रामन की बेटी हर बार पूरे वी दिविधान से ब्रस्पतिदेव की पूजा अर्चना करती थी इससे परसन होकर भगवान उसकी सारी इच्छाए पूरी भी कर देते थी इसी तरह उन्होंने सोने के सूप वाली प्रार्थना को भी स्विकार कर लिया अगले दिन हर रोज की तरह ब्रामन की बेटी पूजा पाट करके सकूल गई और रास्ते में जों के दाने बोते हुए गई वापस आते समय जब वह जों के दाने बिन रही थी तो उसे सौने का सूप भी मिल गया सौने का सूप लेकर वह घर आई जिसे उसने सौने के जों साफ किये एक दिन इसी तरह ब्रामन की बेटी घर के बाहर बैट कर सौने के जों को सौने के सूप से साफ कर रही थी तब ही उसके घर के सामने से एक राजकुमार गुजर रहा था राजकुमार ब्रामन की बेटी को देखते ही उस पर मोहित हो गया जब वह अपने महल पहुँचा तो ब्रामन की बेटी के मौह में उसने खाना पीना त्याग दिया जब राजा को यह पता चला तो उन्होंने राजकुमार से इसका कार्ण पूछा राजकुमार ने अपने दिल का सारा हाल राजा को बताया अगले ही दिन राजा अपने मंत्री के साथ ब्रामन के घर गया ब्रामन के सामने उसकी बेटी के विवा का और अपने राजकुमार से करवाने का प्रस्ताव रखा राजा का प्रस्ताव सून कर ब्रामन काफी खुस हो गया उसने तुरंथी विवा करने के लिए हां करती कुछी दिनों में राजकुमार और ब्रामन की बेटी की शादी हो गई इदर ब्रामन की बेटी शादी के बाद अपने ससुराल चली गई उदर ब्रामन फिर से गरीब होने लगा उसके बुरे दिन बोबारा वापस आ गई एक दिन ब्रामन अपनी बेटी से मिलने के लिए उसके ससुराल गया पिता की हालत देकर उसने बहुत सारा धन देकर ब्रामन को विदा गया बेटी का दिया हुआ धन कुछी दिनों में खतम हो गया और ब्रामन गरीबी की वज़े से फिर से परेसान हो गया ब्रामन फिर से अपनी बेटी से मिलने के लिए महल गया और उसने बेटी को सारी समस्याई बताई अपने गरीब ब्रामन पिता की बात सुन कर उसकी बेटी ने कहा पिता जी कल आप मा को लेकर मेरे पास आए मैं उन्हें ब्रस्पती देव के उक्वास और फुजन की वीधी बताऊंगी इसे करने से सारी समस्याई दूर हो जाएंगी ब्रामन ने ऐसा ही किया अगले दिन वहे अपनी पत्नी को लेकर महल में वेटी से मिलने के लिए गया पुत्री ने अपनी मा को बहुत समझाया क्यों ने आलस त्याक कर सुबह सनान करना चाहिए और भगवार विश्णु की फूजा करनी चाहिए लेकिन ब्रामन की पत्नी ने उसकी एक भी बात न सुनी वहाभी भी पहले की तरह रहती थी मा की ऐसी हरकतों से तंग आकर एक दिन उसकी पत्री ने मा को एक कोट्री में बंद कर दिया उसे जबरन सुबह सनान करवाया और भगवान विश्णु की पूजा करवाई इसे उसकी मा की बुद्धी में सुधार हो गया अगले ही दिन ब्रामन की पत्नी सुबह उठती सनान करती भगवान विश्णु की पूजा करती साथ ही बेटी के अनुसार हर ब्रस्पती वार के दिन व्हुपास भी करने लगी इसे परसन होकर ब्रस्पती देव ने उनकी सारी गरीबी और समस्याय दूर कर दी फिर वह एक सुखी और संपन जीवन जीने लगे इस वर्थ के परभाव से मरित्यू के बाद ब्रामन और उसकी पतनी को स्वर का द्वार भी मिल गया आलस्य करने से किसी भी तरह का काम नहीं बनता आलस्य को छोड़ कर सुबह जल्दी उटकर पुजा पाठ करना चाहिए और मन शांत रहता है और सभी मनों कमनाई भी पूर्ण होती है हरी प्रेमियों आपको ये वीडियो कैसी लगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए धन्यवाद